तो रोहित शर्मा के आते ही भारतीय टीम के प्रदर्शन में भी सुधार हो गया है। टीम इंडिया ने वेस्टइंडीज को तीनों ही मुकाबलों में पछाड़कर कैरिबियाई टीम का सूपड़ा साफ कर दिया है। भारत की तीन जीरो से सीरीज जीत के साथ ही भारतीय कप्तान रोहित ने भी एक बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली है और एक बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। तो आखिर वेस्टइंडीज को चित करने के बाद रोहित ने क्या बनाया बड़ा रिकॉर्ड, आइए इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं। चोट से रिकवर करने के बाद जब रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की कमान संभाली थी, उसी के बाद से सभी फैंस को यही उम्मीद थी कि रोहित शर्मा के आते ही भारतीय टीम की हार का सिलसिला थम जाएगा। और जब वेस्टइंडीज सीरीज शुरू हुई, बिल्कुल वैसा ही नजारा देखने को मिला। भारत ने मैच के साथ साथ सीरीज भी अपने नाम कर ली और साथ ही साथ रोहित ने अपने कप्तानी के शुरुआती दिनों में ही एक बड़े माइलस्टोन को अचीव कर लिया है। दरअसल रोहित शर्मा ने काफी कम समय में ही कप्तानी के मामले में पूर्व कप्तान विराट कोहली के बड़े रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है, जिसके बाद रोहित अभी से ही एक बड़े कप्तान बनने के सफर पर निकल चुके हैं। आपको बता दें कि रोहित पहले तेरह ओडीआई मैचों में बतौर कप्तान ग्यारह जीत हासिल कर चुके हैं और ये किसी भी भारतीय कप्तान द्वारा इतने कम मैचों में अब तक का सबसे बेहतरीन रिकॉर्ड दर्ज हो गया है। इससे पहले विराट कोहली ने पहले तेरह मुकाबलों में कप्तानी करते हुए दस जीत हासिल की थी, लेकिन अब रोहित शर्मा ने विराट के इस बड़े रिकॉर्ड को तोड़कर एक खास उपलब्धि अपने नाम दर्ज करा ली है, जिसके बाद ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले समय में लिमिटेड ओवर्स फॉर्मेट में भारत के सफलतम कप्तानों में रोहित शर्मा का नाम लिस्ट में जरूर शामिल रहेगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या रोहित शर्मा भारत के ओडीआई के सबसे सफल कप्तान बनने का माद्दा रखते हैं या नहीं? अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट से जुड़ी पल पल की खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।